हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से welcome इस क्लास में। और आज हम करेंगे चैप्टर वन की लास्ट एक्सरसाइज जो है एक्सरसाइज 1.6। और इस एक्सरसाइज में हमें निकालना है क्यूब रूट्स। ठीक है, पिछले एक्सरसाइज में हमने निकाला था स्क्वायर रूट्स, अब हमें निकालना है क्यूब रूट। तो देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, determine the cube root of the following number. तो ये कुछ नंबर है, इसे क्यूब रूट्स निकालने हैं। तो कैसे निकाला जाता है, तो चलिए एक एक करके करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है 125। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्यूब रूट निकालने के लिए एक डिवीजन मेथड नहीं होता, यहाँ पे आपको इसको प्राइम फैक्टराइजेशन की मेथड से ही करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसके फैक्टर निकाल लेंगे। ठीक है, अब ये देखिए क्योंकि ऑड नंबर है तो ये टू से डिवाइड नहीं होगा, तो अब किससे चेक करें, हम थ्री से चेक कर ले। तो पहले थ्री का डिविजिबिलिटी रूल लगा लो, सारे नंबर को प्लस करो, one plus two plus five कितना हो गया, ये हो गया एट। एट थ्री का मल्टीपल नहीं है, थ्री के टेबल में नहीं आता, इसलिए थ्री से डिवाइड नहीं हो सकता। तो फिर अगला प्राइम नंबर है फाइव, फाइव से तो डिवाइड हो जाएगा क्योंकि ये लास्ट में यहाँ फाइव है, डिविजिबिलिटी रूल है फाइव का, लास्ट में फाइव या जीरो हो किसी भी नंबर के तो फाइव से डिवाइड हो जाता है। तो फाइव से डिवाइड कर लेंगे तो ये आ जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, फिर फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अगेन ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, then five one ज़ा फाइव, तो वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर बनेंगे फाइव फाइव फाइव। ठीक है, ये तो 125 के फैक्टर है। अब क्यूब रूट का सिंबल कैसा होता है तो देख लो, जैसे हम स्क्वायर रूट निकालते थे वैसे ही सिंबल होता है इसका, बट यहाँ पे हम लिखते हैं थ्री। ठीक है, जैसे स्क्वायर रूट का सिंबल है और यहाँ पे हम लिख दिए थ्री, तो इसका मतलब हो गया ये क्यूब रूट। और यहाँ भी इसको वैसे ही करेंगे, इसका यहाँ लिख देंगे थ्री, तो ये हो गया क्यूब रूट। और क्यूब रूट की प्रॉपर्टी ये होती है कि तीन नंबर का एक पेयर बनता है, स्क्वायर रूट में दो नंबर का एक पेयर बनता है, क्यूब रूट में तीन नंबर का एक पेयर बनता है, यानी तीन फाइव में से एक फाइव रूट के बाहर आ जाएगा तो केवल बचेगा फाइव, यानी 125 का जो स्क्वायर रूट होगा वो होगा फाइव। तो देखिए अगला नंबर है 343, इसका हम करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन। तो देखिए ऑड नंबर है तो टू से डिवाइड नहीं होगा और ये थ्री से भी नहीं होगा क्योंकि इनका जो सम आ रहा है वो आ रहा है टेन और टेन थ्री का मल्टीपल नहीं है। तो इसके बाद जो है फाइव से भी ये डिवाइड नहीं होगा क्योंकि लास्ट में इसमें थ्री आ रहा है। फाइव से वही नंबर डिवाइड होता है जिसके लास्ट नंबर या तो फाइव हो या जीरो हो, इसका मतलब है ये सेवन से होगा। तो सेवन से कर लेते हैं डिवाइड, तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट एंड सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, तो ये बन गया फोर्टी नाइन। फिर सेवन से डिवाइड कर लेंगे तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है एंड सेवन वन ज़ा सेवन, तो थ्री फोर थ्री का क्यूब रूट होगा, ये तीनों का पेयर बन जाएगा एक, सेवन इंटू सेवन इंटू सेवन और इनका एक पेयर बन गया और बाहर एक सेवन आ जाएगा, तो इसका आंसर होगा सेवन।
देखिए नेक्स्ट नंबर है वन थ्री थ्री वन, ठीक है। अब ये जो नंबर है सीधे डिवाइड होगा इलेवन से। अब कैसे पता चला कि इलेवन से डिवाइड होगा? तो देखिए इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल क्या है। इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, जो नंबर ऑड प्लेसेस भी, यानी एक के बाद एक, ठीक है, एक छोड़ के, यानी एक नंबर ये ले लेंगे वन, इसके बाद ये नंबर छोड़ के ये नंबर लेना है, फिर उसके बाद ये नंबर छोड़ के अगर नंबर होता तो वो लेते हैं। तो अभी फिलहाल हम ये दो नंबर लेंगे, इन दोनों को प्लस करना, तो वन प्लस थ्री हो गया फोर। उसके बाद जो बचे हुए प्लेसेस पे है, इवन नंबर पे जो प्लेसेस है पे है, यहाँ पे और यहाँ पे, ये दोनों नंबर को प्लस कर लो, तो थ्री प्लस वन हो गया फोर, और इनको माइनस करो, तो इनको माइनस करने से आ रहा है जीरो। तो ऐसे नंबर जिनके ऑड नंबर, ऑड प्लेसेस पे जो नंबर है उनको प्लस कर दो, और इवन प्लेसेस पे जो नंबर है उनको प्लस कर दो, और फिर उसके बाद माइनस करने पे अगर जीरो आता है या फिर इलेवन आता है, उनका डिफरेंस ऐसे नंबर जो होते हैं इलेवन से डिवाइड हो जाते हैं। तो ये देखिए इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। आप इसको इलेवन से डिवाइड करेंगे तो इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन वन जा इलेवन, ठीक है। अब ये वन ट्वेंटी वन फिर इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। आप चाहो तो चेक भी कर लो। देखो वन ट्वेंटी वन है तो पहला नंबर और तीसरा नंबर वन है, वन प्लस वन हो गया टू, और बीच का नंबर है टू, इसको माइनस कर दो, टू माइनस टू जीरो हो गया, मतलब ये भी इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। तो फिर इलेवन से डिवाइड करेंगे इसको, तो इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन होता है, और फिर ये इलेवन से जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन, यानी वन थ्री थ्री वन इसका जो क्यूब रूट होगा वो होगा eleven into eleven into eleven, इसका पेयर बनेगा एक और बाहर आएगा केवल एक इलेवन। तो वन थ्री थ्री वन का क्यूब रूट हो गया इलेवन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन नाइन सेवन। तो देखिए ये एक डिफरेंट नंबर है, इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो देखिए क्योंकि ऑड नंबर ये टू से तो डिविजिबल नहीं होगा, ये थ्री से भी नहीं होगा, ये फाइव से भी नहीं होगा, सेवन से भी नहीं होगा। आपको सबसे चेक करना है। किससे चेक करना है ध्यान रखना, प्राइम नंबर से चेक करना है। अगर आप भूल गए तो एक बार फिर से मैं याद दिला देता हूँ। प्राइम नंबर होते हैं, पहला होता है टू, तो पहले टू से चेक करेंगे डिविजिबिलिटी, फिर थ्री से, फिर फाइव से, फिर सेवन से, फिर प्राइम नंबर कौन सा इलेवन है, फिर थर्टीन है, फिर उसके बाद सेवनटीन है, नाइनटीन है, इस तरह सारे प्राइम नंबर्स हैं। तो एक एक करके चेक करना है। तो सबको मैंने किया है एक एक करके ट्राई करके, तो ये इस जो डिवाइड हो रहा है थर्टीन से डिवाइड हो रहा है, तो ये आपको करना पड़ेगा। ऐसे नंबर्स के लिए कई बार कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जिसमें आपको चेक करना पड़ता है हर एक नंबर से डिवाइड करके। तो ये थर्टीन से डिवाइड हो रहा है, तो थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन। अब ये 169 13 का स्क्वायर होता है, आपको यदि याद हो, देखिए ऐसे केसेस में ना अगर आपको स्क्वायर से याद है नंबर्स के तो बहुत हेल्पफुल होता है। अब मुझे पता है कि ये 13 का स्क्वायर होता है तो ये 13 से डिवाइड हो जाएगा, तो 13 13 जब 169 होता है, फिर 13 वन या 13, तो ये बस इस, इसका क्यूब रूट हो गया 13। तो 2197 Cube root is equal to thirteen into thirteen into thirteen, इसको क्यूब रूट के अंदर लिख देते हैं और बाहर आएगा एक थर्टीन, तो आंसर हो गया थर्टीन। देखिए नेक्स्ट नंबर है हमारे पास नाइन टू सिक्स वन, तो इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं क्योंकि ऑड नंबर है, टू से तो डिवाइड नहीं होगा, लेकिन ये थ्री से हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका सम कितना आ रहा है, देखिए nine plus two plus six plus one, ये हो रहा है एटीन, एटीन थ्री के मल्टीपल में आता है इसलिए थ्री से हो जाएगा। तो थ्री से पहले डिवाइड कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, then zero, then three eight ज़ा ट्वेंटी फोर, then three seven ज़ा ट्वेंटी वन। फिर ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा तो थ्री टेन ज़ा थर्टी, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। फिर ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। ठीक है, अब ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा, देखो क्योंकि सम कितना आ गया three plus four plus three, ये हो गया टेन। अब ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा तो ये किससे डिवाइड होगा, थ्री के बाद फाइव आता है prime number, but last digit three है तो फाइव से भी नहीं होगा, इसका मतलब ये सेवन से होगा। अब यहाँ पे देखिए हमने क्यूब पढ़ा है, यदि आपको क्यूब्स याद है तो सेवन का क्यूब होता है थ्री फोर्टी थ्री। यदि आपको क्यूब याद है तो यहाँ पे देखिए ऐसे केसेस में फटाफट आप लिख सकते हैं डायरेक्टली, ये सेवन से डिवाइड होगा। अब ये सेवन से तीन बार डिवाइड होगा तो एक बार सेवन से डिवाइड होगा तो आ जाएगा आंसर फोर्टी नाइन, और फिर सेवन से डिवाइड होगा तो आ जाएगा सेवन, सेवन वन जा सेवन। तो यहाँ पे देखिए थ्री और सेवन के पेयर बन रहे हैं, तो जब क्यूब रूट निकालेंगे तो नाइन टू सिक्स वन का क्यूब रूट हो गया three into three into three into seven into seven into seven, और इसका ले लेंगे क्यूब रूट। अब देखिए तीन का एक पेयर बन जाएगा, सेवन का एक पेयर बन जाएगा, तो एक तीन और एक सेवन बाहर निकल आएगा, तो थ्री इंटू सेवन हो गया ट्वेंटी वन। तो इसका आंसर हुआ ट्वेंटी वन। देखिए नेक्स्ट नंबर है one double six three seven five, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। अब देखो लास्ट में यहाँ फाइव आ रहा है, इसका मतलब ये फाइव से तो डिवाइड हो ही जाएगा, तो आपको फाइव से ही स्टार्ट करना है पहले। तो ये हो जाएगा थ्री थ्री टू सेवन फाइव। ठीक है, अब देखिए अगेन फिर लास्ट में फाइव आ गया, मतलब ये फिर फाइव से डिवाइड होगा, तो फिर फाइव से डिवाइड कर लेंगे और आंसर आ जाएगा सिक्स सिक्स फाइव फाइव। अब ये फिर फाइव से डिवाइड हो जाएगा तो आंसर आ जाएगा वन थ्री थ्री वन। अब ये देखिए लास्ट में वन आ गया है, मतलब ये अब फाइव से डिवाइड नहीं होगा, तो अब किससे होगा ये डिवाइड? तो देखिए अभी थोड़ी देर पहले हमने यही वाला एक क्वेश्चन किया था, जो इलेवन का क्यूब होता है वो होता है वन डबल थ्री वन, ठीक है, या वन डबल थ्री वन का क्यूब रूट इलेवन होता है, तो ये इलेवन से डिवाइड होगा। तो इलेवन से डिवाइड करेंगे तो वन ट्वेंटी वन हो गया, फिर इलेवन से डिवाइड करेंगे तो इलेवन हो गया, और फिर इलेवन वन जा इलेवन, तो one double six three seven five का क्यूब रूट निकालेंगे तो फाइव का एक पेयर बनेगा, five into five into five, और इलेवन का भी एक पेयर बनेगा यहाँ पे। तो इस तरीके से फाइव और इलेवन का पेयर बन रहा है, तो एक फाइव बाहर निकलेगा, एक इलेवन बाहर निकलेगा, और फाइनल आंसर हो जाएगा five into eleven which is equal to fifty five.
अब देखिए यहाँ पे ये नेक्स्ट नंबर है हमारे पास 4913। अब यहाँ ये एक स्पेशल नंबर और है क्योंकि ये, अ, प्राइम नंबर से डिवाइड होगा और डायरेक्टली ये 17 से डिवाइड होगा, किसी और नंबर से नहीं हो रहा। आप इसको चेक कर लेंगे, मैंने पूरा अभी चेक किया, रफ वर्क किया है मैंने, तो आप पहले रफ वर्क करके ट्राई कर लेना। सीधे के सीधे ये 17 से डिवाइड होगा। 17 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाता है 289 और फिर उसके बाद फिर ये 17 से डिवाइड होगा तो फिर आ जाएगा आंसर 17 और फिर 17 से डिवाइड होगा तो 17 वन या 17, तो यानी 17 का इसमें पेयरिंग हो जाएगा तो हो जाएगा तो, अ, 4913 का क्यूब रूट होगा 17 into 17 into 17 cube root और इसमें से एक 17 बाहर आ जाएगा, तो इसका जो आंसर है वो है 17। देखिए नेक्स्ट नंबर है 42875, लास्ट में 5 है इसलिए 5 से डिवाइड हो जाएगा। सीधे हम 5 से डिवाइड करते हैं तो इसको 5 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 8575। अगेन ये 5 से डिवाइड हो जाएगा तो 5 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 1715। फिर लास्ट में 5 आ रहा है तो 5 से डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 343। और जो 343 है वो 7 का क्यूब होता है, इसीलिए अब 7 से करेंगे हम तो यहाँ 49 आ जाएगा, फिर 7 से करेंगे तो 7 आ जाएगा, देन 7 1 जा 7। तो इसका मतलब है 42875 का जो क्यूब रूट होगा तो 5 का एक पेयर बनेगा और 7 का एक पेयर बनेगा, तो सिंपली 5 इंटू सेवन लिख सकते हैं। 5 इंटू सेवन हो गया 35।